Hello friends, मैं हूं chandan acharjee and welcome to my channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पर्सनल यूट्यूब चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में कैसे मूव कराएंगे और वो भी आपके फ़ोन से। साथ में ब्रांड यूट्यूब चैनल की बेनिफिट्स के बारे में भी जानेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को दबा दे। अगर आपका एक पर्सनल यूट्यूब चैनल है और आप सोच रहे हो कि उस चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव कराओगे या नहीं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बिल्कुल अपने पर्सनल यूट्यूब चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव कराओ। ब्रांड यूट्यूब चैनल को यूज़ करने का बहुत सारा फ़ायदा है, जैसे channel name customizations. Personal account में आप अपने यूट्यूब चैनल का नेम कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते हैं, पर ब्रांड यूट्यूब अकाउंट में आप वो कर सकते हैं। नेक्स्ट है multiple channel maintain in one account. अगर आपका एक से ज़्यादा यूट्यूब चैनल है और अगर आप सब चैनल को एक अकाउंट से मेंटेन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ब्रांड यूट्यूब चैनल बनाना होगा। पर्सनल यूट्यूब चैनल में आप ये नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट है work in a group without sharing ID and password. अगर आपको ग्रुप में या फिर टीम में काम करना है, मतलब एक साथ कुछ लोग मिलके चैनल को मेंटेन करना चाहते हैं, तो ब्रांड यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि ब्रांड यूट्यूब चैनल में आपको आपका चैनल का आईडी एंड पासवर्ड किसी भी ग्रुप मेंबर के साथ शेयर नहीं करना है। हर कोई ग्रुप मेंबर का खुद का आईडी एंड पासवर्ड होगा एंड उस आईडी एंड पासवर्ड को यूज़ करके चैनल में लॉगिन करेंगे। आपको सिर्फ अपने चैनल में उस ग्रुप मेंबर या फिर टीम मेंबर को एक्सेस परमिशन देना होगा बस। अब बात करते हैं सिक्योरिटी की। अगर सिक्योरिटी की बात करें तो brand account पर्सनल अकाउंट से ज़्यादा सिक्योर है। तो आइए देखते हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन से पर्सनल यूट्यूब चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव कराएंगे। सबसे पहले हमें गूगल क्रोम को ओपन करना है एंड then यहाँ पे हमें सिंपली टाइप करना होगा youtube.com। youtube.com open हो चुका है। अब आप देख सकते हैं ये जो youtube.com open हुआ है ये मोबाइल वर्जन पे ओपन हुआ है, तो इसको हमें पहले डेस्कटॉप मोड पे ओपन करना होगा। उसके लिए ये जो 3 डॉट है इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से डेस्कटॉप साइट जो है इसको इनेबल कर देंगे। तो YouTube अब डेस्कटॉप मोड पे ओपन हो चुका है। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। अब मैं अपने प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा जो ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी से ऑलरेडी मैं लॉग्ड इन हूँ। अगर आप लॉग्ड इन नहीं है तो आपको यहाँ पे सिंपली लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी एंड पासवर्ड से। फिर हम जाएंगे your channel पे।
तो ये मेरा एक पर्सनल यूट्यूब चैनल है। अब हमें देखना होगा कि ये जो मेरा यूट्यूब चैनल है ये पर्सनल यूट्यूब चैनल है या फिर ब्रांड यूट्यूब चैनल है, तो वो हमें पता कैसे चलेगा। उसके लिए आपको, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, उसके लिए आपको कस्टमाइज चैनल पे जाना होगा। Then नीचे आप एक सेटिंग आइकॉन देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से चैनल पे जाएंगे, then advance setting पे जाएंगे। इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ऊपर जाएंगे, सॉरी नीचे जाएंगे एंड यहाँ पे मैनेज यूट्यूब अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो ऑप्शन है your account करके जो ऑप्शन है, ये अगर आपका, मेरे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे लिखा हुआ है you sign in to YouTube with your Google account, अगर ऐसा लिखा हुआ है आपके यहाँ पे तो आपका ये एक पर्सनल यूट्यूब चैनल है। इसको चेक करने का और एक तरीका है, आप यहाँ पे एडवांस सेटिंग पे जाएंगे एंड इस पर आप देखेंगे मूव चैनल पे लिखा हुआ है move channel to a brand account. अगर आपके चैनल पे ऐसा लिखा हुआ है कि move channel to a brand account, तो इसका मतलब है ये जो आपका चैनल है वो पर्सनल यूट्यूब चैनल है, ब्रांड यूट्यूब चैनल नहीं है। ब्रांड यूट्यूब चैनल में हमें मूव करना होगा इसको, ठीक है। तो हमें पता चल गया है कि मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो ब्रांड यूट्यूब चैनल है या फिर पर्सनल यूट्यूब चैनल है, एंड आप अपने हिसाब से इसको चेक कर सकते हैं। अब देखते हैं कि इसको हम एक ब्रांड यूट्यूब चैनल पे मूव कैसे करेंगे। तो उसके लिए हमें एक ब्रांड यूट्यूब चैनल क्रिएट करना होगा। क्यों? देखिए सिंपल सा चीज़ है, हमें मूव करना है, मतलब पर्सनल यूट्यूब चैनल से ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव करना है। पर्सनल यूट्यूब चैनल तो ऑलरेडी मेरा है, लेकिन ब्रांड यूट्यूब चैनल मेरा अभी तक नहीं है। तो अगर नहीं होगा तो मैं मूव कैसे करूँगा ना। तो इसीलिए सबसे पहले हमें एक ब्रांड यूट्यूब चैनल क्रिएट करना होगा। नया ब्रांड यूट्यूब चैनल क्रिएट करने के लिए हम जाएंगे यहाँ से अकाउंट पे, then यहाँ पे आपको ऐड और मैनेज यूट्यूब चैनल्स जो ऑप्शन है इस पे जाना होगा। Then आप देख सकते हैं यहाँ पे your channels के अंदर सिर्फ मेरा एक ही चैनल है, chandan acharjee, इसमें 1 सब्सक्राइबर है, तो और कोई चैनल नहीं है। तो हमें नया ब्रांड चैनल क्रिएट करने के लिए यहाँ पे क्रिएट ए चैनल ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं brand account क्रिएट करने के लिए एक पेज ओपन हुआ है। यह इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। यहाँ पे हमें चैनल का नेम देना होगा। अब मेरा जो ऑलरेडी एक पर्सनल यूट्यूब चैनल है तो उसका नाम है chandan acharjee. अब जो brand account नेम मुझे देना होगा, मैं चाहूँ तो मैं chandan acharjee भी दे सकता हूँ या फिर मैं किसी और नाम से जो brand account चैनल है उसको बना सकता हूँ। जो मेरा चैनल का नेम पहले से है मैं वो ही यहाँ पे रखूँगा।
मैंने नाम दे दिया है and then simply create option पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा जो ब्रांड यूट्यूब चैनल है वो क्रिएट हो चुका है। अब हमें सिंपली पर्सनल यूट्यूब चैनल के अंदर जितनी भी कंटेंट है, मतलब जो सब्सक्राइबर है, जो वीडियोस है, सब कुछ हमें इस ब्रांड यूट्यूब चैनल के अंदर ट्रांसफ़र करना होगा। जूम कर लेता हूँ एंड यहाँ से जो प्रोफाइल आइकॉन है उस पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ से अगर मैं स्विच अकाउंट पे जाऊँगा तो आप देख सकते हैं कि मेरे यहाँ पे Chandan Acharjee no subscriber and Chandan Acharjee 1 subscriber ये आ चुका है। तो मुझे क्या करना होगा, जो chandan acharjee जो 1 सब्सक्राइबर है उससे, वो मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है, उससे जितनी भी कंटेंट है उसको मुझे मूव करना होगा ब्रांड यूट्यूब चैनल में, मतलब कि chandan acharjee जो नो सब्सक्राइबर है उस चैनल के अंदर। तो उसके लिए हमें chandan acharjee जो 1 सब्सक्राइबर है इस चैनल को सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है, वो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब मुझे इस पर्सनल चैनल को ब्रांड चैनल में मूव करना है। उसके लिए मुझे कस्टमाइज बटन जो है उस पर क्लिक करना होगा एंड then यहाँ से नीचे जो सेटिंग्स आइकॉन है उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से चैनल पे जाएंगे, फिर एडवांस सेटिंग में जाएंगे, नीचे जाएंगे, यहाँ से मैनेज यूट्यूब अकाउंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से एडवांस सेटिंग में जाएंगे एंड इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। आप देख सकते हैं move channel to a brand account, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब हमें यहाँ पे पासवर्ड देना होगा एंड then next करना है। थोड़ा सा इसको मैं जूम कर देता हूँ। आप देख सकते हैं YouTube channel being moved, your channel यहाँ पे दिखा रहा है। मेरा जो अभी करंट चैनल है, जो पर्सनल यूट्यूब चैनल है, वो उसका इमेज दिखा रहा है, मतलब कि जो लोगो है वो दिखा रहा है। 1 subscriber 1 video and no playlist ये दिखा रहा है, उस चैनल आईडी दिखा रहा है। अब यहाँ पे choose an account to move this channel to, मतलब कि इस चैनल को, ये जो पर्सनल यूट्यूब चैनल है इसको मुझे कौन से वाले जो brand account है, अब नीचे यहाँ पे कुछ brand account दिखा रहा है मुझे। अब मुझे सिलेक्ट करना होगा कि कौन से वाले जो brand account है उसमें मुझे इस चैनल को मूव करवाना है। तो मेरा जो चैनल का नाम है वो chandan acharjee है, पर्सनल चैनल का नाम, एंड जो brand account मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्रिएट किया था उसका भी, उस चैनल का भी नाम है chandan acharjee. तो मैं इस चैनल पे उसको मूव करने वाला हूँ, तो इसको हमें सिलेक्ट करना होगा एंड यहाँ पे रिप्लेस पे क्लिक करना होगा। जैसे ही मैंने रिप्लेस पे क्लिक किया, यहाँ पे यूट्यूब ने मुझे एक ऑप्शन पॉपअप दिया है। यहाँ पे वो कह रहा है कि is all chandan acharjee, मतलब ये जो चैनल का नेम है, is already connected to another YouTube channel. If you move your channel to a Chandan Acharjee, you currently connected channel will be deleted. Chandan Acharjee, no subscriber, no video, no playlist. यहाँ पे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है।
आपको सिंपली इसको क्या करना होगा, टिक करना होगा एंड डिलीट चैनल पे क्लिक करना होगा। आपको यहाँ पे डरना नहीं है। मैंने थोड़ी देर पहले जो यूट्यूब चैनल, एक ब्रांड यूट्यूब चैनल बनाया था, उसको वो डिलीट करके उसके अंदर जो कंटेंट है वो रिप्लेस कर देगा। तो हमें सिंपली यहाँ पे डिलीट चैनल पे क्लिक करना है। जैसे मैंने डिलीट चैनल पे क्लिक किया, अब यूट्यूब हमें पूछ रहा है कि are you sure that you want to move and update your channel. मतलब जो मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है, आप आइकॉन दे सकते, आप आई प्रोफाइल पिक्चर दे सकते हैं। तो इस chandan acharjee से जो brand account है इसमें मेरा 1 subscriber, 1 video and no playlist वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। एंड उसके साथ साथ और क्या क्या होगा, changes that will take place on moving your channel name and icon will be update across YouTube, no channel URL will not change. मतलब कि यूट्यूब कह रहा है कि मेरा जो चैनल नेम एंड आइकॉन जो है वो अपडेट हो जाएगा यूट्यूब में, पर जो मेरा जो URL है, मतलब चैनल का जो URL है वो अगर कस्टम URL आप यूज़ करेंगे तो कस्टम URL वो अपडेट नहीं होगा। कस्टम URL आपको मूव करने के बाद फिर से बनाना पड़ेगा। पर मैं यहाँ पे अपने चैनल के लिए कोई कस्टम URL use नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए ये कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। तो सिंपली यहाँ पे हमें मूव चैनल पे क्लिक करना होगा। तो इस तरह से आप अपना जो पर्सनल यूट्यूब चैनल है वो brand account में मूव करवा सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि ये मूव हुआ है या नहीं। उसके लिए फिर से मुझे यहाँ पे प्रोफाइल पे जाना होगा एंड यहाँ से स्विच अकाउंट पे जाना होगा। आप देख सकते हैं कि मेरा प्रोफाइल पिक्चर था chandan acharjee, उस पर अब नो चैनल हो गया है। एंड जो मैंने brand account क्रिएट किया था उसके अंदर 1 सब्सक्राइबर आ गया है। तो इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। हमने इसको सिलेक्ट कर लिया है। अब हमें चैनल पे जाना है। इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अब चैनल पे जाने के लिए फिर से हमें यहाँ पे टच करना होगा प्रोफाइल पे एंड then your channel पे जाना होगा। आप देख सकते हैं कि मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल था, वो brand account में मूव हो चुका है एंड उसके अंदर 1 सब्सक्राइबर था वो यहाँ पे आ गया है एंड सिर्फ 1 वीडियो, मतलब एक वीडियो था वो भी यहाँ पे आ गया है। अब मेरे इस चैनल पे सिर्फ एक ही वीडियो है एंड 1 सब्सक्राइबर है। आपके लिए हो सकता है कि आपके जो चैनल है उसके अंदर बहुत सारी सब्सक्राइबर एंड बहुत सारी वीडियोस होंगे, तो इसको थोड़ा मूव करने में यूट्यूब को थोड़ा टाइम लग सकता है, मिनिमम 10 मिनट के आसपास लग सकता है। तो आपको पैनिक नहीं होना है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चैनल को मूव करने के बाद आपके चैनल में कोई अपडेट नहीं आ रहा है तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो 10-15 मिनट के बाद आप देखना कि आपके चैनल में आपका जो भी कंटेंट था आपके पुराने पर्सनल चैनल में वो मूव हो चुका है। अब एक चीज़ यहाँ पे प्रॉब्लम होता है, जब हम पर्सनल यूट्यूब चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव करवाते हैं, जो भी डेटा है सब कुछ मूव होता है, पर यहाँ पे जो प्रोफाइल पिक्चर है वो मूव नहीं होता है, तो उसको फिर से हमें सेट करना होगा। उसके लिए हमें कस्टमाइज चैनल पे जाना होगा। इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको भी इसी तरह से दिखाई दे। ब्रांडिंग पे जाना है एंड then यहाँ से जो प्रोफाइल पिक्चर है इसमें अपलोड करेंगे। इसको मैंने सिलेक्ट कर दिया एंड डन कर दिया। इसको हम डन कर देंगे। फिर से मैंने प्रोफाइल पिक्चर सेट कर दिया है। अब हमें सिंपली यहाँ से पब्लिश पे क्लिक करना होगा। तो प्रोफाइल पिक्चर मैंने सेट कर दिया है। अब व्यू चैनल पे क्लिक करके हम थोड़ा चैनल को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा ये जो चैनल है वो सक्सेसफुली मूव हो चुका है एंड यहाँ पे मेरा 1 सब्सक्राइबर वो भी यहाँ पे आ चुका है एंड यहाँ पे सिर्फ मेरा एक वीडियो है वो भी यहाँ पे दिखा रहा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कैसे आप अपने फ़ोन से अपने पर्सनल यूट्यूब चैनल को ब्रांड यूट्यूब चैनल में मूव कराएंगे वो आपको समझ में आया होगा। अगर इस रिलेटेड कोई भी क्वायरीज है तो कमेंट में ज़रूर पूछें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।